Hi guys, so welcome to MBA Pathshala. MBA Pathshala मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है और ये हमारा Number System का फोर्टीन सेशन है, ठीक है। This is our fourteen session on number system. और अपने इस अमेजिंग सेशन में हम लोग uh, जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था, ठीक है, number co primes to n which are less than to n, ठीक है, उसी को कंटिन्यू करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और एग्जाम में क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पर, ठीक है। इन सभी एग्जाम्स में जिनको मैंने अपने पीपीटी में लिखा हुआ है यहाँ पर, अगर आप लोग देख पा रहे होंगे तो इन सभी एग्जाम के लिए ये हमारा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, TISS, CMAT, CET, IPMAT and CLAT, campus placement exam and all aptitude exams. So बच्चे, अगर आप लोगों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस सेशन के लिंक को मैक्सिमम शेयर कर देना and also join our Telegram channel, official Telegram channel MBA Pathshala, ठीक है। सो, बच्चे आगे बढ़ते हैं। Uh, ये I have already covered all these questions, मैं सारे के सारे क्वेश्चंस कवर करा चुका हूं आप लोगों को। ये कॉन्सेप्ट भी मैंने आप लोगों को बताया था, इसका क्या होता था, टू का पावर एन माइनस वन। आपको सारी चीजें याद रखनी है, ठीक है। हाँ, find the number of ways of writing 72, ये भी मैं क्वेश्चन डिस्कस करा चुका हूँ। ये वाला कॉन्सेप्ट हम लोग कवर कर रहे थे, अगर आप लोगों को पता हो तो, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको उसका पूरा कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था, ठीक है। But we have also a generalize expression, हमारे पास एक जनरलाइज एक्सप्रेशन भी है इसको डायरेक्टली निकालने का, ठीक है। हमारे पास एक जनरलाइज एक्सप्रेशन भी है, हम इसको डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि हाँ यार ये कैसे आ, मतलब एक फॉर्मूला होता है ना, जैसे लास्ट कॉन्सेप्ट का फॉर्मूला था टू की पावर एन माइनस वन, तो इसका भी एक फॉर्मूला है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं फॉर्मूला क्या होगा, आपको याद है लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को <clears throat> ये आ, जैसे 15 के लिए निकलवाया था, तो 15 मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, अगर आपको याद हो तो, ठीक है। हाँ, find the numbers, find the total numbers, find the total numbers which are which are co-prime to 15, which are co-prime to 15 and less than to 15, less than to 15. Find the total number which are co-prime to 15 and less than to 15. This was our question जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। ये हमारा क्वेश्चन है जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, ठीक है। एंड uh, इस क्वेश्चन का आंसर जो हमारा आया था, अगर आप लोगों को पता हो तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना आया था, 8 आया था। देयर आर 8 नंबर्स जो 15 से छोटे हैं और 15 के साथ को प्राइम है, ठीक है। उन नंबर्स को अगर मैं लिखने की बात करूं तो 1 एक नंबर है हमारे पास, 2 एक नंबर है हमारे पास, 4 एक नंबर है हमारे पास, एंड 7 हमारे पास एक नंबर है, और फिर हमारे पास 8 एक नंबर है, एंड देन 11 हमारे पास एक नंबर है, 13 हमारे पास एक नंबर है, 14 हमारे पास एक नंबर है। सो दीज आर 8 नंबर्स जो uh, 15 के साथ को प्राइम है।
इसका एक जनरलाइज एक्सप्रेशन भी होता है बच्चे, एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, तो उसको मैं आपको बता देता हूं अगर आपको बताना है, ठीक है। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, number numbers of coprime to n that are less than two n, ठीक है। मान लो एक नंबर है हमारे पास एन, सबसे पहले एन की एक प्राइम फैक्टराइजेशन, एन की एक प्राइम फैक्टराइजेशन क्या आ गई, हम लोगों ने एन की प्राइम फैक्टराइजेशन करी, a to the power p into b to the power q into c to the power r, मान लो into d to the power s, और ये पता नहीं कहां तक जा रहा है, I don't know, ठीक है। हो सकता है ये यहीं तक रुक जाए, हो सकता है सिर्फ यहीं तक रुके, हो सकता है तीन prime numbers नीचे आ जाए, हो सकता है चार prime numbers आ जाए, तो इस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, ठीक है, ये कहीं तक भी जा सकता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल 15 वाले केस में कितना आया था, ये सिर्फ 3 इंटू फाइव, पावर इनका वन वन था, तो यहां पर ए का वैल्यू कितना था 3 और बी का वैल्यू कितना था 5, ठीक है। तो numbers numbers which are coprime to n, numbers total numbers ऐसे लिखेंगे, total numbers total numbers which are which are coprime to n and less than 2n, which are coprime to n and less than 2n, वो कितने होंगे? तो उसका सिंपल सा फंडा हमारे पास निकालने का, ये फॉर्मूला किसी भी नंबर के लिए वैलिड है, आपका कोई भी नंबर हो, ठीक है। तो n एक नंबर है, तो total numbers which are coprime to n and less than 2n is nothing n into one minus one upon a into one minus one upon b into one minus one upon c into one minus one upon d। जहां तक भी ये जा रहा है, ये डिपेंड करेगा कि ये प्राइम फैक्टराइजेशन करते टाइम ये बेस में कितना आता है। अगर बेस में सिर्फ दो आएंगे तो हमारा फॉर्मूला सिर्फ यहां तक होगा, तीन आएंगे तो हमारा फॉर्मूला में ये भी इंक्लूड होगा, चार आएंगे तो ये भी, पांच आएंगे तो उससे आगे डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे मैं इसको इस फॉर्मूले को 15 के लिए एक बार अप्लाई करना चाहूंगा, तो according to this generalise expression, मतलब कुछ लोगों को आदत होती है ना फॉर्मूला याद करने की, तो वह फॉर्मूला याद कर सकते हैं आप लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं इसको, ठीक है। तो 15 जैसे ये क्वेश्चन आया मेरे पास एग्जाम में, अगर आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को फॉर्मूले से कर रहे हैं, find the total number which are coprime to 15 and less than to 15, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें 15 की प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। तो 15 is nothing 3 into five, तो ये हमारे पास ए का वैल्यू है बच्चे और ये हमारे पास बी का वैल्यू है। आपको पावर से कोई भी मतलब नहीं है कि पावर कितना आ रहा है, पावर से मतलब नहीं है आपको, ठीक है। तो आ, कितना आ जाएगा, total numbers which are coprime to 15 and less than to 15 is nothing. पहले नंबर लिख लो, ब्रैकेट में 1 माइनस वन अपॉन ए, यही फॉर्मूला था ना, 1 माइनस वन अपॉन ए, तो 1 माइनस वन अपॉन ए कितना है 3 into one minus one upon b कितना है 5, ये बनेगा।
सी तो यहां पर है ही नहीं, इसको सॉल्व कर लो जरा, कितना आएगा ये, दिस विल बिकम्स 15, 1 माइनस 1 बाई 3 कितना आएगा, 2 बाई 3। हम लोगों ने डायरेक्ट ये किया था और बस ये एक फॉर्मूला है, हम लोगों ने डायरेक्ट ये किया था, अगर तुम्हें याद हो तो 5 इंटू 3 15, 15, 4 इंटू 2 कितना आता है 8। So there are 8 numbers which are less than to 15 and co prime to 15, और ये रहे वो 8 नंबर। मैंने आपको डायरेक्टली निकलवाना सिखाया था, मैंने आपके दिमाग पे काम करने की कोशिश करी ताकि आप लोग सोचो यार 15 से छोटे कौन से नंबर 15 के साथ को प्राइम होंगे। अगर हम लोग 15 की प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो उसमें 3 और 5 आता है, तो आप 1 से लेके 15 तक सारे 3 और 5 के मल्टीपल्स को हटा दो तो जो नंबर बचे वही 15 के साथ को प्राइम होंगे, क्योंकि इसके प्राइम फैक्टराइजेशन यही होती है। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है? Are you getting my point guys, please confirm. ये बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी आई थिंक, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो, अ, टोटल नंबर, ये तो फॉर्मूला हमारा हो ही गया, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, यहाँ पर सेम क्वेश्चन करेंगे, मतलब सेम, ये सेम क्वेश्चन ही होगा। Find the, find the total number, find the total number less than, less than, less than 72 and also, and also co-prime, and also co-prime to 72 and also co-prime with 72, which are less than 72 and also co-prime with 72। ये हमारा एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या लिखोगे जल्दी से बताओ जरा, ठीक है। आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा जल्दी से बताओ जरा, ठीक है। चलो पहले वीडियो पॉज करके ट्राई किया करो, सॉल्व किया करो, नहीं सॉल्व होता तो फिर आप लोग इसका आंसर निकाला करो, ठीक है। चलिए सो बढ़ते हैं जरा आगे, ठीक है, बढ़ते हैं जरा आगे। Find the total number less than 72 and also co prime with 72। तो कुछ नहीं करना, सबसे पहले हम लोगों को 72 की प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है, जो कि होती है 2 to the power 3 and 3 to the power 2, जो कि कितना होती है 2 to the power 3 and 3 to the power 2 is the prime factorization of 72, ठीक है। तो अगर आप लोग फॉर्मूला यूज करते हो तो आपको सीधा क्या करना है, ये 2 है और ये 3 है, तो ये आपके लिए ए का वैल्यू है और ये आपके लिए बी का वैल्यू है। तो आपका जो आंसर आएगा बच्चे, टोटल नंबर एन कितना है हमारे पास 72 है, bracket 1 minus 1 upon 1 minus 1 upon 2, A का वैल्यू 2 है, and 1 minus 1 upon 3। सो बच्चे ये हो जाएगा 72 और इधर आ जाएगा 1 बाई 2 और इधर आ जाएगा 2 बाई 3।
थ्री इंटू टू सिक्स होता है, सेवेंटी टू को सिक्स से अगर उड़ाया तो यहाँ पर कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा, एंड ट्वेल्व इंटू टू कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, और यही मेरा आंसर है। So there are twenty four numbers, there are twenty, ये मैंने फॉर्मूला यूज किया है। You guys can also use my approach, जो मेरा अप्रोच है ना आप लोग उसको भी यूज कर सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको ये यूज करना है, ठीक है। जो मेरा अप्रोच है ना आप लोग वो भी यूज कर सकते हैं। मेरा अप्रोच अगर मैं इस क्वेश्चन को डील करूंगा तो कैसे करूंगा, उससे भी हमारा आंसर यही आएगा, मैं आप लोगों को बता देता हूं। वो कॉन्सेप्ट भी हमारा प्योरली बेस्ड है प्राइम फैक्टराइजेशन पर। तो 72 की जो प्राइम फैक्टराइजेशन होती है वो क्या होती है, two to the power three and three to the power two, ये हमारी प्राइम फैक्टराइजेशन होती है ना। 72 की जो प्राइम फैक्टराइजेशन यही होती है, और इसमें भी हमें सिर्फ बेस से मतलब है कि बेस पर क्या आ रहा है। इसमें भी हमें जो मतलब है ना सिर्फ बेस से मतलब है कि बेस पर क्या आ रहा है, ठीक है। तो इसको करने का तरीका क्या है, वन से लेके 72 तक टोटल 72 नंबर्स हैं। इन 72 नंबर्स में ऐसे कितने नंबर हैं, इन 72 नंबर्स में ऐसे कितने नंबर हैं जो टू का मल्टीपल है। आप बोलोगे सर हर दो में से एक नंबर टू का मल्टीपल होता है, तो हर दो में से एक टू का मल्टीपल है, तो ऐसे कितने होंगे जो टू का मल्टीपल नहीं है, बचे हुए दो में से एक, एक जो बचा, तो 72 का हाफ, ये वो नंबर आ गए मेरे पास अब जो टू का मल्टीपल नहीं थे। अब इन नंबर में से, अब इन नंबर्स में से हमारे पास हर तीन में से एक नंबर ऐसा होगा जो थ्री का मल्टीपल होगा। हर तीन नंबर में से नंबर हमारे पास क्या होगा, थ्री का मल्टीपल होगा। तो जो थ्री के मल्टीपल नहीं होंगे वो कितने होंगे, टू थर्ड। तो इसका टू थर्ड निकाल लो आप लोग, इसका आप टू थर्ड निकाल लो, देख लो आंसर कितना आता है। थ्री इंटू टू कितना होता है, सिक्स, सिक्स से आता है यहाँ पर ट्वेल्व आया, एंड ट्वेल्व इंटू टू कितना होता है, ट्वेंटी फोर। तो there are twenty four numbers, there are twenty four numbers which are less than to seventy two and co prime with seventy two. I hope आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोग अब इजीली डील कर सकते हो। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोग अब इजीली डील कर सकते हो, मुझे लगता नहीं किसी को कोई प्रॉब्लम आएगी यहाँ पर, है ना। या चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब जरा हेडिंग लगाओ, ये this is our next heading, ठीक है। Sum of co primes to n, sum of co primes to n that are less than n, sum of co primes to n that are less than n, ठीक है। उन सभी नंबर्स का सम जो किसी नंबर के साथ को प्राइम थे और उससे छोटे थे। अब आज हमें सम निकालना है, समझ में आ रही है बात? आज हमें सम निकालना है उन सभी नंबर्स का। आप बोलोगे सर पहले तो वो नंबर ही निकालना इतना कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेट हो गया था, आप आज उनके सम की बात भी करने लगे। सर देखो ये तो हमसे नहीं हो पाएगा, ठीक है। आप ये तो बोलोगे ना कि सर सम कैसे निकाल सकते हैं हम लोग उनका, बट आप लोग निकाल सकते हो, आपके पास तरीका है ऐसा है, वो तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा, डोंट वरी, एक भी कॉन्सेप्ट मिस नहीं होगा आपका, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
चलो <clears throat> मैं बताता हूं एक्चुअल में हमें करना क्या है। देखो हम अपना वही एग्जांपल लेते हैं 15, ठीक है। अभी 15 पे ही रिसर्च कर लेते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। वही बेचारा हमारा नंबर 15 है। 15 के छोटे, 15 से छोटे वो सभी नंबर्स जो 15 के साथ को प्राइम होते हैं वो कौन कौन से थे? 1 था, 2 था, 4 था, 7 था, आपको याद है, एंड 8 था, 11 था, एंड 13 था और 14 था। So these are the numbers, these are the numbers जो 15 से छोटे थे और 15 के साथ को प्राइम थे। So these are the numbers जो 15 से छोटे थे और 15 के साथ को प्राइम थे, ठीक है। अब मुझे इनका सम निकालना है। अब मुझे क्या निकालना है? इनका सम निकालना है। बच्चे सम निकालना बहुत ही ज्यादा इजी है, पता है आपको, हमारे लिए सम निकालना बहुत ही ज्यादा इजी है। आप बोलोगे सर इजी कैसे है? आप ध्यान से देखो, आप लोगों को दिखाई दे रहा है 1 एंड 14, याद प्लस है ना, पता है ना, 1 प्लस 14 कितना होता है? 15। अरे 15 तो नंबर ही था यार। 2 और 13, 2 और 13 भी कितना होता है? 15। देखो तो सही कितना अच्छा साइकिल बन रहा है। 4 प्लस 11, 4 प्लस 11 भी कितना होता है? 15। 7 प्लस 8, 7 प्लस 8 भी कितना होता है? 15। तो 15 कितने टाइम्स आया? 15 कितने टाइम्स आया? 4 टाइम्स आया। 15 कितने टाइम्स आया? 4 टाइम्स आया। तो 60 is the, 60 is the sum of all the numbers, 60 is the sum of all the numbers which are co-prime to n and less than 2n। 60 उन सभी numbers का सम है जो n के साथ को प्राइम थे और n से छोटे थे, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है। हाँ यार, तो इसको डायरेक्टली निकालने का तरीका क्या है? आपको कुछ नहीं करना डायरेक्टली निकालने के लिए, ठीक है। यहां पर सबसे बड़ा रोल तो 15 का ही है। आपको 15 का मल्टीप्लाई कर देना है, जो हमारे total numbers that are less than 2 and co prime to n आए थे ना, उसके आधे से। That are less than 2 and co prime to n जो नंबर आए थे ना, वो हमारे 8 आए थे, उसके आधे से मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर 60। इतना काम करना है। तो सम निकालना बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सम निकालना हमारे लिए बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। हमें क्या करना है, 15 जो कि हमारा नंबर है, 15 का मल्टीप्लाई कर देना है। जो हमारे नंबर्स आए थे ना, 8 आया था, याद है, there are 8 numbers which are less than to 15 and co prime to 15। 8 के हाफ से मल्टीप्लाई कर दो। 8 के हाफ से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं? क्योंकि 8 नंबर्स हैं ये, ये 8 नंबर्स हैं, बट ये किसके साथ को प्राइम हो, ये 8 नंबर्स, इनका सम कितना आ रहा है? अगर आप ध्यान से देखो तो इनका सम कितना आ रहा है, 1 plus 14 15, 2 plus 13 15, 4 plus 11 15, 7 plus 8 15।
तो 15 इन सभी का सम आ रहा है, हर बार सम 15 आ रहा है। आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे, क्या सर हर बार ऐसा होगा जो हमारा नंबर है वही सम आएगा? यहां पर जैसे 15 नंबर था तो सभी का सम 15 आ रहा है। बच्चे क्या प्रॉब्लम है, हम एक एग्जांपल और लेके देख लेते हैं ना, ऐसा होगा या नहीं होगा। हम एक एग्जांपल और लेके देख लेते हैं। जैसे 24 है यार, चलो ठीक है, 24 से छोटे ऐसे कौन से नंबर हैं जो 24 के साथ को प्राइम होते हैं? 24 से छोटे ऐसे कितने नंबर्स हैं जो 24 के साथ को प्राइम होते हैं? ठीक है, यानी कि क्वेश्चन हमारे पास क्या है, find the total numbers which are less than to 24 and co prime with 24, ठीक है, and also find their sum, and also find their sum. So this is our question. मैं इसको लिख भी देता हूं यहां पर, ठीक है, find the, find the sum of all the numbers, find the sum of all the numbers, find the sum of all the numbers which are, find the sum of all num-, all the numbers which are, which are co-prime, which are co-prime to 24 and less than 24, which are co-prime to 24 and less than 24, ठीक है, जो 24 के साथ को प्राइम है और उससे छोटे हैं, जो 24 के को प्राइम है और उससे छोटे हैं। Find the sum of all the numbers which are co-prime to 24 and less than 24, which are co-prime to 24 and less than 24, उन सभी का सम निकालना है। तो मैं पहले, मेरे पास इसका शॉर्टकट है, देखो यार मेरे पास शॉर्टकट है। शॉर्टकट निकालने क्या करना है, पहले टोटल नंबर्स निकालना है। टोटल नंबर्स, टोटल नंबर्स, ये टी पता है क्या डिनोट कर रहा है, T is the total numbers, total numbers which are co-prime, which are co-prime to 24 and less than 24, which are co-prime to 24 and less than, and less than 24। ये हमारे पास क्या है, T का वैल्यू है। तो T कितना आ जाएगा हमारे पास, 24 की प्राइम फैक्टराइजेशन मुझे रट गई है, अब तो याद हो गई है, 2 to the power 3 and 3 to the power 1, 2 to the power 3 and 3 to the power 1, 2 to the power 3 and 3 to the power 1 is the prime factorization. 2 to the power 3 and 3 to the power 1 is the prime factorization. So यानी कि 24 के जो factors हैं वो उनका बेस कितना आ रहा है, 2 और 3 आ रहा है। तो From 1 to 24, from 1 to 24 there are 24 numbers. Out of these 24 numbers, how many numbers are there which are not multiple of 2, which are not multiple of 2? From every two consecutive number, from every two consecutive number there is a one number which is not a multiple of 2. जैसे 1 और 2, 1 is not a multiple of 2 but 2 is the multiple of 2. तो जस्ट हाफ, यानी कि 24 का जस्ट हाफ, आधे नंबर क्या होते हैं, 12 के मल्टीपल होते हैं और आधे नहीं होते हैं। अब जो मेरे पास ऐसे नंबर्स आ गए जो 2 का मल्टीपल नहीं है, जैसे 1, 3, 5, 7, 9, 11। अब इन नंबर्स में से जो रिमेनिंग आए हैं, इसमें से हर तीन में से एक नंबर ऐसा होगा जो हमारे पास 24 का मल्टीपल नहीं होगा। हर तीन में से एक नंबर ऐसा होगा जो 24 का, जो 3 का मल्टीपल होगा। हर 3 में से एक नंबर ऐसा होगा जो 3 का मल्टीपल होगा। तो हर 3 में से दो नंबर ऐसे होंगे ना जो 3 का मल्टीपल नहीं होंगे। मुझे तो उन्हीं से मतलब है। अगर मैंने 3 के मल्टीपल्स ले लिए तो वो तो को प्राइम हो जाएंगे, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे, मल्टीपल हो जाएंगे, मतलब को प्राइम नहीं आएंगे ना 3 के मल्टीपल्स ले लिए। जैसे सिक्स कॉमा ट्वेंटी फोर, ये तो को प्राइम है ही नहीं, 6 is the multiple of 3, ठीक है। तो मुझे ऐसे नंबर लेने हैं जो 3 का मल्टीपल नहीं है। तो हर तीन में से एक नंबर 3 का मल्टीपल होता है, दो नहीं होते, तो जस्ट इसका 2/3 निकालो। 6 से इसको आया तो 4 आया। So there are 8 numbers, there are 8 numbers which are less than 224 and co-prime to 24. अब 8 का हाफ करना है आप लोगों को, 8 का हाफ करना है और 8 के हाफ का आपको मल्टीप्लाई कर देना है 24 के साथ, ठीक है। जितने नंबर आए थे उसका आधा करो और उसका नंबर से मल्टीप्लाई करो। तो नंबर हमारे पास कितना था, 24 था। नंबर हमारे पास कितना था, 24 था। इसको देख लो कितना आता है, 12 इंटू 8 कितना आता है, 96। तो 96, what is 96? What is 96? तो 96 is the sum of all those numbers which are less than to 24 and co-prime to 24, ठीक है। ये तो था यार देखो एग्जाम में करने वाला मेथड, ठीक है। एग्जाम में होते तो हम पता कैसे करते हैं, 24 है, 2 to the power 3, 3 to the power 1, चाहे फॉर्मूले से निकाल लेते टोटल नंबर्स कितने होंगे, 24, 1 माइनस 1 अपॉन ए, ए का वैल्यू 2 है, 1 माइनस 1 अपॉन बी, बी का वैल्यू 3 है, तो 24 आया, इधर 1 बाई टू आया, इधर 2 बाई थ्री आया, इसको सॉल्व किया तो 4 आया, इंटू 2 आया 8। सो देयर आर 8 नंबर्स, 8 नंबर्स ऐसे हैं जो 24 से छोटे हैं, उसके बाद को प्राइम है। तो 8 में से पेयर कितने बनेंगे, 4, और नंबर क्या है हमारे पास 24। तो इसको देख लो कितना आता है, 96 आता है मेरा आंसर। ऐसे निकालना होता है, ऐसे निकालना होता है, बात समझ में आ रही है? ये हमें ऐसे फाइंड करना है। आई होप यहाँ तक की बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी, ठीक है। आई होप यहाँ तक की बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी कि हमें करना क्या है यहाँ पर, ठीक है। अब मेरा पॉइंट सिर्फ इतना सा है, मेरा पॉइंट इतना सा है, अगर आप चाहो तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हो, अगर आप चाहो तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हो। हम इसको इजीली प्रूफ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं प्रूफ, मैं आपको बताता हूं। देखो मैं वो सारे numbers लिख रहा हूं जो 24 से छोटे हैं और उसके साथ को प्राइम है। वो सारे numbers लिख रहा हूं जो 24 से छोटे हैं उसके साथ को प्राइम है। जैसे 1, 2 नहीं होगा, 3 नहीं होगा, 4 नहीं होगा, 5, 6 नहीं होगा, 7 होगा, 8 नहीं होगा, 9 नहीं होगा, 10 नहीं होगा, 11, 12 नहीं होगा, 13, 14 नहीं होगा, 15 नहीं होगा, 16 तो हो नहीं सकता, 16 और 24 कैसे को प्राइम हो सकता है, 17 एंड 18 नहीं होगा, 19, 20 नहीं होगा, 21 भी नहीं होगा, 22 भी नहीं होगा, 23। So these are the numbers which are less than to 24 and co-prime to 24. तो कितने आए जरा देख लो पहले, 1 2 3 4 5 6 7 8. There are 8 numbers which are less than to 24 and co-prime to 24. इनका सम पूछा था हमसे, इनको सम कर लो। आप लोगों की आदत होगी आप इनको ऐसे ऐड करोगे, ऐसे ही तो ऐड करेंगे ना भाई हम इनको, बट मैं थोड़ा स्मार्टली ऐड करूंगा। आप इनको ऐसे ऐड करना, मैं थोड़ा स्मार्टली ऐड करूंगा। और स्मार्टली कैसे जरा देखो, 1 plus 23 24, 5 plus 19 24, 7 plus 17 24, 11 plus 3 24। 24 कितने टाइम्स आया? 4 टाइम्स। कितना है? 96। ये हमारा प्रूफ है। एग्जाम में ऐसे मत करना यार। और पहली बात तो एग्जाम में इतना छोटा नंबर आएगा भी नहीं, पहली बात तो ये एग्जाम में इतना छोटा नंबर आएगा भी नहीं और हमें एग्जाम में ऐसे करना भी नहीं है। पहली बात तो एग्जाम में इतना छोटा नंबर आएगा भी नहीं और हमें एग्जाम में ऐसे करना भी नहीं है, ठीक है। तो I hope ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं, ठीक है। Find the, find the sum of all the numbers, all the numbers which are, find the sum of all the numbers which are, which are co-prime to 480 and less than to 480 and less than to 480, less than to 480. Question समझ में आया? हमें सम निकालना है, क्योंकि सम जब हम निकालेंगे तो हमें वो टोटल numbers तो निकालने ही पड़ेंगे जो 480 से छोटे हैं और 480 के साथ को प्राइम है। तो इसलिए मैं डायरेक्ट सम निकलवा रहा हूं, क्योंकि सम में वो वाला पार्ट हमारा ऑलरेडी इंक्लूड हो जाता है। क्वेश्चन को करने का तरीका, जस्ट इमेजिन एग्जाम में क्वेश्चन आया तो या तो तुम्हें फॉर्मूला याद होना चाहिए एन ब्रैकेट में 1 minus one upon A, 1 minus one upon B, 1 minus one upon C वाला फॉर्मूला, या चाहे मेरे वाला तरीका लगा लो। 480 की प्राइम फैक्टराइजेशन करो। 480 क्या होता है? अ, 48 इंटू 10। 48 क्या होता है? 2 to the power 4, 3 to the power 1, 2 to the power 1, 5 to the power 1। ये क्या है हमारे पास? 48 और ये 10 है। 48 इंटू 10 480 होता है। 2 to the power 4 plus 2 to the power 1, 2 to the power 5, 3 to the power 1, 5 to the power 1। ये हमारे पास फैक्टराइजेशन आ गया 480 का। अब हमें करना क्या है?
480 के बेस पे जो नंबर है ना, इनके मल्टीपल्स हटा देना है, इनके मल्टीपल्स हटा दो जो 480 से छोटे हैं। तो from 1 to 480 there are 480 numbers. How many numbers are there which are multiple of 2? Half, आधे 2 के, क्योंकि इवन नंबर सारे 2 के मल्टीपल्स होते हैं, तो बचे हुए हाफ चाहिए मुझे। अब जो बचे मेरे पास इसमें से 1/3 3 का मल्टीपल होंगे, तो मुझे 2/3 चाहिए। अब जो मेरे पास बचे इनमें से 1/5 5 का मल्टीपल होंगे, तो मुझे 4/5 नंबर्स चाहिए। सॉल्व कर लो, 5 इंटू टू कितना होता है, 10 से 0 गायब, 3 वन जा 3 और यहां पर आ जाएगा 16, ये आएगा ना 16 into eight, 16 into 8 which is 128। So total there are 128 numbers. 16 into 8 आ रहा है ना, yes, 16 into 8 which is 128. So total there are 128 numbers which are less than to 480 and co-prime with 480. ठीक है, उनका सम कितना होगा? तो ये जितने नंबर्स आते हैं ना, इसका आधा कर दो और इसके नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। नंबर कितना है, 480। इसको सॉल्व कर लेना बच्चे, 240 इंटू 128, वही हमारा आंसर आएगा जो भी आएगा। ये क्वेश्चन जो आएगा ना बड़े नंबर्स पर आएगा, जैसे 720, 480, 560, इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। आई होप आपको ये सम निकालने वाला कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा, नंबर्स निकालने वाला कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा। नंबर्स निकालने वाला अगर समझ में आ गया तो सम निकालना तो कुछ भी नहीं है, जो नंबर आए उसके आधे से उसी नंबर का मल्टीप्लाई कर दो, 128 का आधा उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, ये हमारा आ गया। ठीक है, आई होप आपको ये सभी बातें समझ में आ रही होंगी। ठीक है बच्चे, तो नेक्स्ट क्लास में हम नया टॉपिक शुरू करेंगे अपना, ठीक है, जो कि हमारा आईजीपी है, index of the greatest power. तो जो हमारा सेशन नंबर 15 होगा वहां से हम लोग फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन जो हमारे आते हैं वो शुरू करेंगे। ठीक है, क्या।